चिलिंडर के जरूरत है कि भौनिद हेर। można को इसको फैसा इसके बारे में जानगर ही देना है बहुत ज़रूर भी है इसलिए हमला फास दर्फ की उन्हें खार नहीं है। इसको कैसे यूज करना उसके बारे में जो पैसे इसकी उज़ करना इसके बारे मेरे नाम डॉक्टर गॉतम गर्ग है यह श्लेंडर्स लेने के लिए सब लोग दौड रहे हैं लेकिन इसका सही कमाइने में कैसे इस्तमाल करना है वो जानना बहुत जरूरी है इसमें जो भरी हुई ऑक्सिजन है आज यह लाइफ सेविंग है क्योंकि अगर आप इसको प्रॉपर ढंग से मैनेज नहीं करेंगे अगर ऑक्सियन लीक हो जाती है तो सिलेंडर जल्दी खाली हो जाएगा और जिस मुश्किल से ऑक्सियन आज मिल रही है उतने ही जल्दी सिलेंडर खाली होने के वज़ए से आपकी गल्दी से दुबारा रीफिलिंग में बड़ी दिक्कत आ लिए तो यह जानना बड़ा जुरूरी है कि सिलेंडर को कैसे आपने यूज करना है सबसे पहले यह जब आप बजार से सिलेंडर लाते हैं तो यह सिलेंडर है यह ट्रॉली इसकी सेफ्टी के लिए है इसके अंदर यह फ्लो मीटर फिक्स रहता है जिससे यह फ्लो मीटर है जिसमें यह बताया जाता है कि जब आप चाबी खोलेंगे कि गैस कितनी है इसके अंदर सबसे पहले आप यह बॉटल को खोल गए इसके अंदर मार्किंग है यह मैक्सिमम लेवल जो लिखा हुआ है इसके नीचे आपने पानी भर लेना है आरो वोटर नहीं डालना है मिन्डर वोटर नहीं डालना नॉर्मल टैप वोटर डालना है चाब बॉटल डालने के बाद इसको आप बंद कर दीजिए ज्यान रहे कि यह अच्छे से बंदों यहाँ पर लीक ना रहे किसी भी तरह का नहीं तो वह आक्षियन लीक करेगा अब डालने के बाद यह आपका आक्षियन मास्क है इसका एक हिस्सा इधर चला जाएगा और दूसरा पेशेंट पहल लेगा उसके बाद यह चावी साथ में आती है इसको यहाँ पर रखा जाता है और सिलेंडर को आप खोल देते हैं खोलने के बाद इसकी जब सुई है वह उपर आ जाएगी जो यह बताएगी किसके अंदर गैस कितना है यह होने के बाद जब आपने पेशेंट को मास्क लगा दिया आप पेशेंट का उंगली पे सैक्षुरेश है तो कि शॉटेज होने की वज़ा से पेशेंट की पुजिशन नहीं अच्छी हो जाए उनको अपराइट तीस डिग्री में बिठाया जाए तो लो नॉर्मल तरीके से मैनेज करने की कुशिश करेंगे अगर सैक्षुरेशन नब्बे से बीचे जाती है जब आप उंगली पर लगाते हैं उसके बाद आप लगाने के बाद इसको खोलेंगे यहां से खुलेगा और यह रेड कलर की जो अंदर बॉल है यह जंप करेंगी नब्बे से बीचे आप एक लेड़ लीटर पर पेशेंट को ऑक्षियन देखे मैनेज कर सकते हैं अगर आपको लगा कि पंद यह यहां से बंद करतें और साथ में यहां से भी ऑक्षियन सिलिंडर बंद कर दिया जाए ताकि कम पूरी तरह से ऑक्षियन दुबारा से लॉक हो गया और इसकी अंदर से लीकेज नहीं होगी वापिस जरूरत आने पर आप इसको यूज कर सकते हैं तो जरूरत जितनी जर जोगें इसमें एक रगना भी होसकते हैं तरह सितकी नहीं हो था कर दे घए जए झाहिए